कि बख्षोट क्या है करोश पकड़ना मुश्किल है सिम्बा मैदान में चलते हैं सिम्बा वहां हामें हरी घास मिलेगी नहीं शुक्रिया हरी घास तुमका मेरा खाना तो यहीं है सिम्बा वापस आओ सिम्बा रूपो सिम्बा सिम्बा सुबा तुम नहीं पकड़ पाओगे सिम्बा तुम नहीं पकड़ पाओगे उसे सिम्बा मैंने कहा था तुम ठीक हो पर मुझे भूख लगी है तु ठीक है चलो खुले मैदान के चल कर कुछ मज़ेदार खाते हैं कहा था खर्गोष तुम्हारे बस की बात नहीं है पता है यह दिलाने की जरूरत नहीं जाओ जाके खास खाओ तुम यहां तुम घर क्यों नहीं गए भूखने लगी क्या हम चमेली मा पर खाना खाने के लिए निर्वर नहीं रहना चाहते हैं हम अपना खाना कुछ डून लेंगे यहां आज निर्वर बनोगे भूख लगी है काओ इतनी चोटी उमर में आत निर्वर होना इस जंगल में बहुत मुश्किल है चमेली मा के पास जाओ वो तुम्हें सिखाएगी जो सीखना चाहिए नहीं आज कल वो संजीव की किताब से शाकारी वेंजन के सिवा कुछ नहीं बनाती यह बात है तुम्हें अगस्त्या के पास जाना चाहिए वो वो मदद करेगा वो हम सबसे ज्यादा बुद्धिमान है काफी किताबे पड़ी है उसने हो सकता है वो तुम्हें कुछ ऐसा बता दे जिसकी तुम्हें ज़रूरत हो अच्छा तो अब मैं चला अपने रास्ते और तुम चल आखिरा ही गए वो देखो सिम्बा कहते हैं यहां की घास आपकी सारी भूख मिटा देती है शायद पर शेर कभी घास नहीं खाते बड़ बड़ करना बंद करो और यह हरी हरी घास खाओ सच में स्वाद अच्छा है क्या बग्षाच स्वादिष्ट है और पता है मैं तो दिन भर खा सकता हूं तुम भी खाओ सिम्बा इससे कोई नुक्सान नहीं होगा अजीब लग रहा है सिम्बा मेरे दोस्त क्या तुम तैयार हो बदला लेने के लिए इन्होंने हमारे माता-पिता की जान ली हां मेरे दोस्त चाहे कुछ भी हो जाए मुझे शेर खान और उसके चम्चे लखी ता सबाकी और उन बंदोग धारी मनुष्यों से बदला लेना है तो फिर चलो अब वक्त आ गया है तो बदला लेना है हम खहले, यहां परता हो टिंदे ग्रिजी परता आम अहां जहां परता जानbot लख, परते परस पांके में on तो लवाई के तैयारी कर रहा है कैसी तैयारी कर रहा है मैं शेर खालों खबर देता हूं मालिक एक अच्छी खबर है सिम्बा और बक्षॉप पागल हो गए है उन्होंने हमें डराने की भी कोशिश की और वो अब आपको ढून रहे हैं जनाब मालिक सुन रहे है हुजूर देखता नहीं मैं सो रहा हूं उन्हें आले आओ मैं देख लूंगा उन्हें देखते नहीं वह सो रहे हैं ओ हां ठीक है ठीक है पर कैसा कहते हैं करो उन्हें यहां लेकर आओ और उन्हें छुटंकों का नास्ता में करेंगे लेकर आओ मैं तुम्हें नास्ता मना दूगा करेंगे तो मुश्किल है कैसे पकड़ें अगर हम उनके पास गए तो आमें छोड़ेंगे नहीं पकड़ा तो शेर कान को क्या जवाब देंगे मुश्किल कान है देखो कितना उछल रहे हैं चलो चलो जो नामत सिंबा शेर खान बचना नहीं चाहिए बहुत अच्छे सिंबा वो क्या कर रहा है कुछ समझ पर नहीं समझ नहीं हारा चलो तब मा को लेकर आ मैं एलेक्स को बलाता हूँ सही का उन्हें मा की जरूरत है शायद उनके पागलबन को एलेक्स सी जीक कर पाएगी पता नहीं क्या हो गया है जल्दी जाओ उन्हें ये दवा रोज देना थोड़ी थोड़ी वो हमेशा स्वस्त रहेंगे ठीक है ठीक है एलेक्स शुक्रिया मा ओ मा गरबर हो गई क्या हुआ है सिंबा और बक्षार पागल हो गए है वो जाडियों को नश्ट कर रहे है चलकर देख लीजिए अजीव परताव कर रहे हैं हाँ कुछ अजीव पर बड़ा भी रहे हैं जल्डी चलो हमें वह चलकर देखना चाहिए शुक्रिया शुक्रिया हाँ वो रहे बिल्कुछ सामने देखो लगता है इनोरे कुछ ऐसा खालिया जो इन्हें नहीं खाना चाहिए था उठो बच्चे तुमने ऐसा क्या खाया बेटा मुझे घरगोश खाना था पर पक्षोट ने मुझे घास खिला ऐसी घास मुझे याद नहीं वो जारियों से ले रहे थे हमने देखा हाँ काफी आदंक मचाया है तुम्हें पेड़ बौदों के साथ ऐसा नहीं करना था चाहिए उनमें भी जान होती है कुछ समझ में आया तुम्हारा बरता बिल्कुल गलत था एलेक्स ने सही कहा पेड़ भी हमारे दोस्त है मैं उट नहीं पा रहा है मैं भी नहीं इसका इलाज है मेरे पास क्या उससे वो ठीक हो जाएंगे एलेक्स हां इस चड़ी बूटी के कारे से सब कुछ ठीक हो जाता है हां ये लो सिम्बा पियो पी लो पियो नाई पी लो सिम्बा इससे तुम ठीक हो जाओगे पियो बहुत बढ़िया सेम्बा तुम बहुत अच्छे हो अब बक्षोर्ट तुम्हारी बारी है हां हां जरा मुख खोलो बक्षोर्ट ये पीकर अच्छे एगेगा अब ठीक लग रहा है दोनों एक जैसे हैं सिम्बा बक्षोर्ट शाबाश अंत भला तो सब भला चलो आगस्तिय को बता जाए कि उसका काड़ा काम कर गया और मैं इन शैतानों को घर ले जाती हूं ठीक है फिर मिलेंगे फिर मिलेंगे अलवदा आलत अगस्तिया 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 उठो भी मुझे तुम से बात करनी है क्या तुम सुन सकते हो उठो आलती कहीं कि तुम्हारी मदद की जरूरत है सिंबा को तुम्हें सिंबा को बताना होगा कि जंगल में क्या उसके खाने लाइक है क्या और पक्षाट को भी उन्हें कुछ नहीं पता खीक है बड़ पहले यह खतम कर लूँ फिर उन्हें सिखाता हूं कि पेट कैसे भरा जाता है शैकानी मत करो मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाती हूं भूट लगी है अब बस भी करो हमेशा खेलते ही रहते हो तुम यहां खेल रहे थे और हम वहां शेर खान से लड़कर आ रहे हैं बता है सही सुना हां पतरनाख है यह तो हमने आखिर अपना बदला ले ही लिया यह आसान नहीं था तुम दोनों जर्पो को तुम्हें बस सूचता है तो खाना सोना और खेलना जब तुम यह सब कर रहे थे मैं पताजी का पदला ले रहा था शेर खान से बुस्दिलो तुमने उनके लिए कभी कुछ नहीं किया का को देखा अकडू हां मा वो थोड़ी दूप सेख रहा है क् तुम उससे बुला लाओगे क्यों नहीं सिम्बा और बग्षॉट की अकल वही ठीक आने लगाएगा अब देखना तुम वह सो गए उन्हें पास इसी की जरुवत थी सच में हां नीन की वचे से जड़ी बूटियों का काड़ा अच्छा असर करेगा अच्छा अच्छा में पहले ही कहा था टीन की आस पास मत बठकना दोबारा नहीं काउंगा अगली बार यहां दिखे तो देख लेना कैसी हूँ प्यारी दोस्तों और उपर जड़ जाओं क्या तुमने बुलाया था एलेक्स हाँ सिम्बा और बक्षॉट ने पता नहीं ऐसा क्या किया कि वो अपने अलग दुनिया में चले गए पर मैंने उन्हें अभी अपना कारा दिया है वो ठीक हो जाए तो इसी वजह से यहां बुलाया था हाँ मैं चाहती हूँ कि तुमने सिखाओ कि दूसरों के साथ आदर सी कैसे पेशा है तुमने मुझे क्यों बुलाया इस काम के लिए अगस्तिया से बैतर कौन हो सकता है पर को मैं अब तक तुम्हें निगल गया होता तुम्हें पता ही नहीं चला कि मैं यहां हूँ तुम्हारा मतलब जब मैं सपने में खाना देख रहा था तब तक मैं तुम्हारा निवाला बन चुका होता कोई कोई ऐसा क्यों करेगा मैं चोटा सा बच्चा हूँ ना कोई मुझे तब तक कैसे खा सकता जब मैं नीन में हूँ मुझे नहीं लगता मुझे भूख लगी अब तो शायद मैं हरी हरी घास भी जाकर खा सकता हूँ नहीं छोड़ो मुझे छोड़ो उमीद है कि तुन्हें सबक्सीत लिया होगा तुम्हें चोकरना रहना होगा सिंबा हम सब खाद शिंखला में आते हैं और तुम्हें पता होना चाहिए कि जंगल में खुद की रक्षा करना कितना जरूरी होता है ताकि तुम खत्रों से बस सको और तुम्हें शिकार करना भी आना चाहिए बगीरा तुम्हें शिकार करना सिखाएगा और तुम बक्षोट तुम्हें पता है कि घास और जाडिया कैसे डूड़नी है और तुम्हें सीखना होगा कि उसमें से खाने वाली कौन सी है और कौन सी नुक्सान पहुचा सकती है हर जीवित चीजों का एक उदेश है कुछ चीजे प्राडियों का भोजन बनती है और कुछ चीजे खाने लाइक बिल्कुल ही होती है पर उन्हें सुरक्षित प्रिजादी के होते हैं मांसाहरी होते हैं तुम्हारी तरह शिम्मा उन्हें चाश्चा फेंसे घर मिला था वाग्शॉड ने उसे पकड़ने नहीं दिया है वैसे भी वह बहुत तेज था बगीरा तुम्हें बताएगा कि शिकार कैसे करना है ताकि तुम पेड़ और घास अपने दोस्ट बक्षाट के लिए छोड़ दो उसका खाना है पेड़ पौध है और तुम्हारा मास मचली कुछ समझें प्रक्यति में हर छोटी बड़ी चीज क बहुत होता है इसने तुम्हें चोटे सुचोटे कीड़ों का भी आदर करना चाहिए हर चीज जरूरी समझें तुम बहुत हुआ अब इन्हें यह बताओ कि उन्हें क्या करना चाहिए और वह कहां मिलेगा तुम उन्हें यह पताना भूल गए कि वह पेड़ों पला के फ़ जबीन पे गिरे हुए हूं जब वह पक्के हुए होते हैं तब वह स्वास्ती के लिए सबसे अच्छे होते हैं और बच्चे हुए फ़लों को जबीन में गार दो ताकि नए पौते धर्ती से निकल सके यही प्रकृति का नियम है जिसे तुम आगे चल कर सीख जाओगे सच म सीखेंगे क्या हां सिम्बा पर तुम्हारी उम्र में सीखने के साथ खेलना भी चाहिए सुना तुमने चलो चल कर लोग का छुपी खेलते हैं समझ गया पर अभी मुझे सोना है हां कैसे हो तुम लोग किसी न मुझे से कहा कि मुझे तुरंत यहां आना है कुछ गर्मल है को भारी चीज तो नहीं उठानी है लगता है आज बच्चों को बहुत कुछ सुनना पड़ा है कोई कुछ तो बताओ क्या कोई नई शैतानी कर हां आज कल पता नहीं क्या-क्या खा लेते हैं मेरी तु सुनते ही नहीं अच्छा तो फिर यह बताओ मेरी सूर के ठंडे पानी के फवारों से नहाना कौन पसंद करें शुक्रिया वह भी भी सीख रहा है हाती पता है बस मजा कर रहा था अभी यह बच्चे हैं समय के साथ सी जाएं तरसल मैं भी थोड़ी देर पहले यहीं समझा रहा था थी लगता है इन्हें समझ में आ गया है ठीक है फिकर मत करो तुम घर जाकर सोजो मैं इनका ख्याल रखूंगा यह सुरक्षित है चुक्रिया मैं थोड़ा आराम करता हूं नने बच्चों शयतानी मत करना हां अगर तुम्हें चमेली के हाथों का खाना पसंद नहीं है तो तुम्हें खुट खाना ढूंडना होगा सिम्बा तुम बगीरा से शिकार करना सीख लें और तुम बख्षोड तुम मेरे साथ क्या खाना चाहिए और क्या नहीं ठीक है बख्षोड अगर यह प्रिस्ताव मन्जूर है तो मैं अभी बगीरा को बुला लेता हूं हां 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 बुल-बुल उम्मीदेश से तुम्हें कुछ बदत मिले हम सबने वादा किया था याद है न हां शुक्रिया तुम बहुत अच्छे हो हां कैसे हो बगीरा यहां जल्दी आने के लिए शुक्रिया चमेली थोड़ी परिशान है कैसे हो अच्छे में मैं इसे खाने ही वाला था कि तुम लोगों ने बुला लियो सिम्बा को सिखा औरषिकर कैसे करना है आजकल कुछ भीगाता है ऐसे हो सिंबा ठीक हूँ ए नहीं इसे मच्छो सिम्बा यह तुलम्हारे लिए नहीं है fantasy यह मेरा शिकर है पानी आ गया बगीरा बस थोड़ा सा खाने दो कल तो तुम मुझे शिखार करना सिखा दोगे यह लो तुम खा सकते हो पुरा खाल उसके बाद एक अच्छे सी नेन ले लो ताके कल हम शिखार पर जल्दी निकल सके शुक्रिया अगर तुम ना होते तो इन्हें संभालना कितना मुश्किल था यह सब शैतान है बच्चों को ठीक से पालने का वादा हम सब ने किया था खल से मैं खुछ सिम्बा को शिकार करना सिखाऊंगा और बग्शोट को अच्छा हिरन बनाने की जिम्मेदारी मुझ पर छोड़ दो चमेली आज सिम्बा और बग्शोट बहुत खुश है क्योंकि उनके पास खाना है पर क्या आने वाले समय में वो आज मिली सीख से कुछ सीख पाएंगे बड़ा और ताकतवर बनने के लिए उन्हें अच्छे खाने की जरूरत होगी ये जानने के लिए हमें अगले एपिसोड का इंतजार करना होगा